पिछले तीन वर्षों से लाड़ा की बैटके निवत रूप से नहीं हो रही है तथा इसके साथ पी एसी की बैटक जो की तीन महा के बाद होना निश्चित होती है वह भी वर्ष दोहजार बाईस में एक बार भी नहीं हुई है तथा इन बैटकों में स्थानिय विधाय की पस्तिती में बैटके कर दी गई जिसकी नौर कांग्रेस कड़ी निंदा करती है यह बाद शनिवार को प्रदेश कांग्रेस मीडिया पैनलिस सुर्या बोरस नेगी नेरी कांग पियों में पत्तरकार वारतां को संभोधित करते हुए कही उन्होंने कहा कि लाड़ा की बैट जगसिंग नेगी ने विधान सभा में ये मुद्दा रखा तो उपायुक्त कि नौर द्वारा भाजपा के द्वा में आकर आनन फानन में रिकांग पियों में विधा की अनुपस्तिती में लाड़ावा पीएसी की बैटके कर दी गई उन्होंने यह भी कहा कि उपायुक्त को मालूम है कि आजकल विधान सभा सत्र चल रहा है तता कि नौर विधायक जगसिंग नेगी विधान सभा सत्र में हैं तो उनको इन बैटकों से दरकिनार करने के लिए जान भूच कर यह बैठके कर दी गई जो की निंदनिया है मीडिया पैनलिस्ट डाक्टर सुर्या बोरस ने कहा कि तीन वर्षों से लाड़ा की जो महत्पूरन बैठके जिला की नौर में होनी थी वो बैठके नियमित रूप से नहीं हो पा रही है साथ साथ प्रोजेक्ट एडवाईजरी कमेटी पी एसी की जो बैठक बहुती एवम होती है जिसमें पूरे किनौर के उपयोजनाओं पर चर्चा हुआ आगे की जो प्लानिंग होती है उसकी जो बैठक है वो हर तीन महीने में होनी होती है वो भी इस वरस जो है अभी तक नहीं हो पाया और जब अभी विदानसवा सत्र चला है किनौर के विदायक जो है वो 10 से 14 तक विदानसवा के सत्र में व्यासते हैं उस मद्य उपायोक किनोर मोध्य ने इस भीच में जो है उन बैठकों को रख कर एक चुनेवे प्रतिनीदी को इन बैठकों से धरकिनार करने के लिए सब्तादारी लोगों के दबाब में आकर एक कारे किया जिसकी हम कड़ी निन्दा करते हैं उनको मालूम है कि अभी विदानसवा सत्र चला है और विदायक का जो है इन मीटिंगों में होना बहुत ही एहम था क्यूंकि वो पी एसी के वाइस चेर्मेंट भी है और लाड़ा के मेंबर भी है जहां जन्हित के बहुत सारे मुद्दे इस बैठक में उड़ना था वहाँ प पिगर मोद्या ने संग्यान लेते हुए सीम ओफिस को इस पारे में कहा और तुरंद जो है इन बैठकों को सिख़खित किया गया जिला कॉंगर्स कमेटी इस तरिके के एक तरफा भाजपा के दबाब में किये कारे की परसक निंदा करती है